दोस्तों, जब भी आप कभी मंदिर में जाते हैं, आप किसी पूजा के बाद जब आपको प्रसाद मिलता है तो आप दोनों हाथ फैला के इनकी तरह नहीं लेते। जी हाँ, जब भी आप इनकी तरह रहेंगे तो आप कंफ्यूज रहेंगे कि कौन सा लड्डू कौन से हाथ में लूं और अचानक से आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। लेकिन जब आप प्यारे लाल बनेंगे, यानी कि इनकी तरह, तो क्या बनेंगे? आप बहुत प्यार से, सद्भाव से एक ही चीज के प्रति आदर्श होंगे, समर्पित होंगे और आपको प्यार से लड्डू भी मिलेगा और भगवान का आशीर्वाद भी। यानी कि कहते हैं लड्डू कभी दो हाथ में नहीं मिलता, लड्डू हमेशा एक हाथ ऊपर और एक हाथ नीचे करने से मिलता है। दोस्त, इसीलिए कंसंट्रेशन हमारी लाइफ में यही वो चीज़ है। मैं मल्टीटास्किंग को आज एक्सप्लोर करूंगा कि इन चीज़ों से हम कैसे बाहर निकले। देखिए, एक स्टूडेंट होता है, रिसोर्सेज नहीं थे, लाइट नहीं थी, तो घर के बाहर जो इलेक्ट्रिसिटी थी, बिजली का खंभा उसके नीचे पड़ रहा था। इतना लीन था कि उसके साइड से एक बारात गुजर गई और कुछ बाराती नहीं पीछे छूट जाते, वेवड़े टाइप है, चल रहा है, फिर अरे यार बारात आगे निकल के भाई पकड़ो। आता है तो वो पूछता है भाई साहब आपने देखा कुछ गाड़ी यहाँ से निकली, कुछ गाड़ी वाड़ी लोग गए, नाचते हुए गए? उन्होंने कहा सर मुझे पता नहीं। उन्होंने कहा पता नहीं, वो तो जा रही आगे। तो वो बच्चा हैरान रहा कि अरे मुझे पता कैसे नहीं चला। दोस्तों, जब आप किसी चीज के प्रति कॉन्सेंट्रेट रहते हैं, कॉन्सेंट्रेशन का सबसे बड़ा इलाज है वो है फोकस्ड। फोकस्ड रहते हैं तो दुनिया की आप हर वो चीज़ अचीव कर सकते हैं जो आप करना चाहते हैं। लेकिन इन चीज़ों के लिए तीन चीज़ें बड़ी जो मैंने आपसे बात करी, कंसंट्रेशन, फोकस एंड मल्टीटास्किंग को बिल्कुल अवॉइड करना, ये तीन चीज़ें बहुत ही जड़ है। वो बम्बू ट्री की वो जो जड़ है, ये जड़ है, कितना भी आप ऊपर ले जाएंगे, लेकिन अगर ये तीन चीज़ आपके पास है तो आप किसी भी चीज़ को आप हासिल कर सकते हैं जो आप करना चाहते हो। और आज के इस वीडियो में ऐसी सेवन टिप्स मैं आपको शेयर करूंगा जो आप इन चीज़ों को हासिल कर सकते हैं। और दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि C S I R U G C NET two thousand twenty twenty का आंसर की आउट हो चुका है। अब what next, यहाँ पे अनअकैडमी लेके आया है आप लोगों के लिए counselling camp for C S I R U G C NET two thousand twenty। इस कैंप का जो डेट है वो सेवेंथ दिसंबर को यानी कि हैपेंड हो चुका है। और सबसे बेस्ट पार्ट ये है कि इसकी जो रिकॉर्डेड वीडियो है वहां पे है, आप इसको जाके पूरा काउंसलिंग देख सकते हैं कि what to do next, अब क्या करना है, क्या आपने आपको जे आर एफ में जाना है, क्या आपने आपको लाइक एस एल पे जाना है, क्या आपने को गेट की प्रिपरेशन करनी है, इंटरव्यू लाइक कैसे फेस करना है, कौन से कॉलेज को अपने को एम करना है, उसका इंटरव्यू जो है वो कैसे अपन क्रैक करेंगे, इन सब चीज़ों के लिए अनअकैडमी के टॉप एजुकेटर्स आप लोगों को यहाँ पे उन्होंने सेवेंथ को काउंसलिंग ली, वो सारी वीडियोस आपको फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे, जहाँ पे आप जाके पूरा सेशंस देख सकते हैं। नया जो बैच है सेशन वो स्टार्ट होने वाला है और इसकी प्राइस भी हाइक होने वाली है, जो अपना सी एस I R और गेट 2021 के जो बैचेज शुरू होने वाले हैं। लेकिन बेस्ट पार्ट ये है कि अभी भी स्पेशल डिस्काउंट है, तो लाइक डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है, आप प्रॉपर सारी चीज़ें वहां से डिटेल ले सकते हैं और डिस्काउंट का बेनिफिट और प्राइस हाइक से बच सकते हैं। सो लेट्स क्रैक it. तो दोस्तों शुरुआत करते हैं सबसे पहले पॉइंट से जो मेरा है फ्रेश एनवायरनमेंट। देखिए, जो स्टूडेंट होता है ना, जब भी आप फ्रेश एनवायरनमेंट की बात सुनते हैं कहते हैं आह पीस चिल लाइफ एकदम, जहां कोई शोर शराबा ना हो, बस आपकी किताबें खुली और आप पढ़ें। मेरे दोस्त शायद आप सो जाते हैं उस समय, बिल्कुल आप सो जाते हैं उस समय, क्योंकि मैंने जब भी क्योंकि मैं खैर उन्हीं बच्चों को पढ़ाता हूँ जो बड़े हैं, बच्चे तो पढ़ाए नहीं मैंने 12 साल के करियर में, भैया तो ग्रेजुएशन वाले हैं, ट्वेल्थ वाले हैं, सबकी एक ही कहानी थी, टॉपर के साथ भी ये हाल होता था। तो जब भी मैं फ्रेश एनवायरनमेंट की बात करता हूँ, मेरा सिर्फ मोटो इतना होता है कि क्लीनिंग नहीं, कि जिस रूम में है आप उसको क्लीन करके रखना नहीं, साथ में उन गैजेट्स, उन इक्विपमेंट्स को भी हटा के रखना जो आपको बहुत डिस्टर्ब करते हैं। जैसे जब आप पढ़ाई कर रहे हैं, अचानक फोन, फोन आप भी कैसे रखते हैं, आजकल ना बड़ा एक फैशन चल गया लॉन्डो का, सच बताना अगर सच बोल रहा हूँ कमेंट में यस लिखना, फोन उल्टा घुमा के रखते हैं, ये फोन ऐसे बड़ा ऐसे रख देंगे कि भाई डिस्टर्ब नहीं होंगे, लेकिन बच्चे प्यारे लाल वाइब्रेशन लगा के रखते हो। कुछ ऐसा हो जाता है कि नजर चला ही जाता है, गर्लफ्रेंड का मैसेज आ जाना, दोस्त के फोन आ गए, पापा मम्मी के आ रहे हैं, वो अपना चिल है, वो देख रहे हैं, लेकिन ऐसे मैसेज जैसे ही आए ध्यान चला गया। और कितना भी चाह के तुम अपने आप को रोक नहीं पाते, और उस रोकने की वजह से जैसे ही फोन खोला, हाय हेलो हाय हेलो करते करते आपका एक डेढ़ घंटा निकल गया। यही चीज आपको डिस्ट्रैक्ट करती है। मैं इसीलिए कहता हूं फ्रेश एनवायरनमेंट में आसपास वो सारी चीजें जो जरूरत की नहीं है, जो पढ़ाई के अलावा पढ़ाई के टाइम पे जरूरत की नहीं है, उसको दूर रखिए। या तो एक अलमारी बना लीजिए, बंद अलमारी, उसके अंदर सारी चीज डाल दीजिए कि आपके नजर पे ना हो सामने। तो सिंपली ये समझना है मेरे दोस्त की वो गैजेट्स, वो इक्विपमेंट्स जो आपको डिस्ट्रैक्ट करती हैं आपके रूम में, उनसे दूरी रहिए। तो देखिए बहुत लंबा टॉपिक मैं खींचता हूं, लेकिन बहुत जरूरी है। डिस्ट्रैक्शन क्या होता है, देखिए मान लीजिए आप एक, अ, अ, घर में गए जहां पे दो तीन मिठाइयां रखी हैं, उसमें एक तरफ सबसे पहले और सबसे सामने फ्रंट पे था वो था बूंदी का लड्डू जो हम खा रहे थे अभी, वो लड्डू रखा हुआ था। एक बच्चे ने जैसे ही उस पर हाथ डालने की कोशिश की, उसने देखा अरे वहां गुलाब जामुन फ्रेश गर्मा गर्म गुलाब जामुन। अब बताइए 100 बच्चे जाते हैं, कितने बच्चे शिफ्ट होंगे? गारंटी देता हूं तकरीबन 90 से 95 बच्चे शिफ्ट हो जाएंगे। पांच ही वो बच्चे हैं, उन कैटेगरी में रख लो इन पांचों को, या तो उन्हें गुलाब वो अपना बूंदी के लड्डू खाने थे, या दूसरा उन्हें गुलाब जामुन के स्वाद ही नहीं पता। मेरे दोस्त, हम में से ज्यादातर बच्चे वो, अ, स्वाद ना पता होने वाले हैं। मैं उस किताब की बात कर रहा हूं जो गुलाब जामुन ये वो है जो आपका फ्यूचर करियर है आगे मेरे दोस्त। जब वो, अ, जब वो पद, जब आप उस पोस्ट पे बैठते हो वो चीज, जब इसरो में जॉब करने जाओगे वहां बैठोगे वो चीज, अगर उसकी महक आपको नहीं पता है ना, खा जाओगे बूंदी के लड्डू, नहीं बढ़ पाओगे आगे गुलाब जामुन की तरफ। तो वही चीज है मेरे दोस्त, यहाँ डिस्ट्रैक्शंस को मैं लेके चल रहा हूं सिंपली बूंदी के लड्डू और अपना गुलाब जामुन। अगर हट, मान लीजिए गुलाब जामुन ने तो सारे के सारे खा लेते बूंदी। अगला पॉइंट ये है कि यार दूर कैसे करें, बंद करना क्या सॉल्यूशन है? नहीं, सबसे पहली चीज लिस्ट बनाना सॉल्यूशन है। एक लिस्ट प्रिपेयर करिए जितने भी डिस्ट्रैक्शंस आइटम है पढ़ने के दौरान, आराम से बैठिए पूरी लिस्ट बनाइए, मोबाइल फोन, गैजेट्स, टीवी, दोस्त यार, फोन कॉल्स, मैसेजेस, है ना, लाइक आपका लैपटॉप। और जब ये लिस्ट आपकी प्रिपेयर्ड हो जाए, सारी लिस्ट बन जाए, तो इस लिस्ट के अकॉर्डिंग सबसे ज्यादा जो डिस्ट्रैक्ट करता है उन चीजों को हटाना शुरू करें। जितना आप एक एक करके दूर करना शुरू करेंगे, जैसे मान लीजिए फोन डिस्ट्रैक्शन है, सारी चीजें रहने दीजिए, पहले दिन सिर्फ फोन हटाइए। अगर आप एकदम से अपने अंदर बदलाव लाएंगे ना तो वो चीजें फिट नहीं बैठेंगी।
क्योंकि आपने ये सारी चीजें धीरे धीरे अडॉप्ट करी हैं, तो इसे हमें धीरे धीरे ही हटाना होगा। अब नेक्स्ट पॉइंट ये है कि सर ये बात तो राइट है कि ये चीजें करने से असर तो पड़ेगा, क्योंकि हम, मेरे साथ ऐसा हुआ है, बहुत से स्टूडेंट्स के साथ ऐसा हुआ है। नेक्स्ट एक हैबिट क्या है, रीडिंग। देखिए रीडिंग एक सबसे अच्छी हैबिट है, लेकिन इसको आप क्या करिए, थोड़ा सा एग्जामिनेशन टाइम में अवॉइड करिए डिजिटल ई बुक्स। जैसे हम बहुत सारी मोबाइल फोन में बुक्स पढ़ना शुरू कर देते हैं, बिटवीन द स्टडी हमारे पास बहुत सारे नोटिफिकेशन आते हैं, और देखिए मोबाइल में पढ़ना बुरी बात नहीं है, बुरी बात यह है कि जो नोटिफिकेशन आता है ना भाई, टक डाउन करके देखा किसका है, कई बार क्लिक करने का मन नहीं करता फिर भी कर देते हैं। तो सिंपली है कि नोटिफिकेशन जो है आपको परेशान करे, तो थोड़ा इन चीजों से अवॉइड करिए, क्योंकि जब तक आप इसे अवॉइड करेंगे तभी आप ठीक हो पाएंगे। और नेक्स्ट जो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये है कि देखिए, अ, बुक पढ़ना क्यों अच्छी बात इसलिए भी है क्योंकि रीडिंग्स जो है वो बेस्ट हैबिट्स होती है। कहते हैं रीडर्स जो है ना मेरे दोस्त, वही लीडर्स बनते हैं, ये बात ध्यान रख लेना, हमेशा रीडर ही लीडर बनते हैं। अब क्या करना है आपको, जब भी आप रीडिंग हैबिट्स अपनी बिल्ड करेंगे और धीरे-धीरे करेंगे ये भी चीजें, हर दिन पांच पन्ने पढ़ने, चाहे मोटिवेशनल बुक पढ़े, तो आपकी जो पर्सनल जो, जो एकेडमिक ग्रोथ है वो भी बढ़ना शुरू हो जाएगा। और दोस्तों एक लाइन है ना कि पत्थर पे बार-बार रस्सी अंदर बाहर होती रहे तो अब पत्थर पे भी अपना निशान छोड़ देती है। तो इस चीज को अपने को ध्यान रखना है, लगातार अपनी रीडिंग हैबिट्स को बिल्ड करना है। और साथ में दोस्तों अब मैं आपको एक ऐसी स्टोरी सुनाने वाला हूं, अगर ये स्टोरी आपको नहीं बांध पाई ना तो इस दुनिया का कोई भी इंसान आपको कंसंट्रेशन और फोकस और निरंतर चीजों को डिस्ट्रैक्ट होने से बचने वाली चीजों से कभी रोक नहीं सकता। ये स्टोरी कुछ ऐसी है कि एक, अ, नौजवान बच्चा जो 18 साल का था, वो हमेशा दौड़ करता था, सुबह उठना और दौड़ना, लेकिन कोई भी रेस उसने आज तक कंप्लीट नहीं करी। जैसे ही वो चलता था थक जाता था, देखता था यार सब आगे चले गए, वो वहीं पे रुक जाता था। उसने मतलब उस, उसने पता है कि वो हारना है तो वो क्यों दौड़े। लेकिन एक बार उसने डिसाइड किया कि आज इस रेस को मैं जीतूंगा और कंप्लीट करूंगा। फिर रेस शुरू हुई, लेकिन कहते हैं ना कि जैसे हम स्टूडेंट हर दिन प्लान बनाते हैं, भाई कल से 10 घंटे पढ़ूंगा, होता है क्या? नहीं। सेम उसके साथ भी ऐसा हुआ। जब उसने रेस स्टार्ट करी क्या हुआ, फिर से रुक गया, थक गया। लेकिन फिर उसने अपने अंदर एक इच्छा शक्ति जगाई और उसने ये डिसाइड किया कि माना कि मैं ये रेस नहीं जीत सकता, लेकिन मैं इस रेस को पूरा जरूर करूंगा। मैं दौड़ नहीं सकता लेकिन मैं चल जरूर सकता हूं। उसने दौड़ना छोड़ के चलना ही शुरू किया और फाइनली वो अपनी मंजिल को पार कर चुका। किसी ने उसके लिए ताली नहीं बजाई, सब उस टॉप रैंकर को देख के क्लैपिंग कर रहे थे, लेकिन उस बच्चे की आत्मविश्वास उस टॉप रैंकर से भी कहीं ज्यादा थी, क्योंकि उसने पहली बार अपनी रेस कंप्लीट तो की। आप सब में से ज्यादातर स्टूडेंट हार मान जाते हो बीच में। एक मैथ्स के एग्जामिनेशन से पहले ही मैथ्स के एग्जाम रख दिए, टेंशन हो रहा है, डिप्रेशन हो रहा है, मुझे बीमार हो गया, मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा। मानो मेरी बात, ये सब चीजें नहीं है, एक अच्छे स्टूडेंट की निशानी नहीं है।
एक अच्छा स्टूडेंट काम डाउन होना पड़ेगा जीवन में, कंसंट्रेशन, फोकस और मल्टीटास्किंग से बचना पड़ेगा। ये दो चीजें अपनानी पड़ेंगी। और ये स्टोरी परफेक्ट है उन लोगों के लिए जिन्हें लगता है कि वो सिर्फ लाइफ में कुछ भी नहीं कर पा रहे, ड्रॉप कर जाते हैं। दोस्त, जरूरी नहीं कि हर बार आपको टॉप बनना है, हर बार कोई भी चीज अचीव करनी है, कम से कम उसे पूरा तो करिए। उस बच्चे की भाव सुनिए जब उसने पूरा किया, फिनिश लाइन क्रॉस करी, वो सबसे लास्ट था, लेकिन खुशी किस बात की थी? इस बात की थी कि यस, मैं यहां तक आया तो सही। सो मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि दोस्त, यही एक मूल मंत्र है। आगे मैं इस पे बहुत सारी डिटेल स्टैटिकल वीडियोस बनाऊंगा आप लोगों के लिए वॉइस ओवर में, बट इस वीडियो को आपको इतना शेयर करना है, इतना शेयर करना है कि उन सभी स्टूडेंट को जो चाहते हैं आपकी हेल्प हो। मेरे दोस्त, हम सबके पास एक ऐसा दोस्त होता है जिसे नीड होती है। हम चाहते हैं कि यार ये भी पढ़े, वो भी आगे बढ़े। माना कि दोस्त टॉपर बन जाए जलन होती है, लेकिन कुछ दोस्त ऐसे भी होते हैं जो रह जाते हैं यार, अपने को बहुत दुख होता है। क्या आपका कोई ऐसा दोस्त है वो भी कमेंट में बताइएगा। और इस वीडियो को दबा के शेयर करो मेरे दोस्त उन सभी दोस्तों के पास। और ऐसे ही वीडियो आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। और जो सैम्पल पेपर का गिव अवे था वो भी आपको जस्ट जो मैंने कुछ बच्चों के नाम फाइंड आउट कर लिए हैं, बस उसी प्रोसेस में हूँ, आपको वीडियोस में मिल जाएगी कोरियर की लिस्ट का। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।